हेलो एवरीवन, अगर आप PYQ देख के इस वीडियो पे आए हैं तो definitely you are at right place, because हम यहाँ पे करंट अफेयर PYQ से रिलेट करके पढ़ते हैं, राइट। एंड देखो, हम उन्हीं करंट अफेयर से डील करेंगे जो कि 90% चांसेस हैं आपके CAPF, CDS, NDA 2024 के एग्जाम में आने के, राइट। सो अगर आप करंट अफेयर ONLYAIMERS से पढ़ रहे हैं तो आपको करना क्या है, देखो आपको एक अलग से आपकी नोटबुक बनानी है, ओके। एंड उस नोटबुक को ऐसे आपको सेक्शन में डिवाइड कर लेना है। डिफेंस का सेक्शन अलग होगा, गवर्नमेंट स्कीम का सेक्शन अलग होगा, अवार्ड्स का सेक्शन अलग होगा, स्पोर्ट्स का अलग होगा, राइट। आपने अपनी बुक को इस तरह सेक्शन वाइज डिवाइड कर लेना है अलग-अलग थीम में, ओके। उसके बाद देखो आपको न्यूज़ को नोट डाउन कैसे करनी है। समझ लो आपका ये पेपर है, राइट। आपको वहाँ पे एक बीच में लाइन ड्रॉ करनी है एंड जो भी न्यूज़ मैं आपको आगे बताऊँगा उसे एकदम शॉर्ट में आपको लिखना है, राइट। जितनी शॉर्ट में आप न्यूज़ को नोट डाउन कर सकते हो उतने शॉर्ट में न्यूज़ को नोट डाउन करना। देखो इससे क्या होगा, इससे बहुत कम पेजेस में आपकी खुद की एक मैगजीन रेडी हो जाएगी एग्जाम से पहले, राइट। एंड देखो जितने ज़्यादा कम पेजेस होते हैं ना उतना ईजी हम रिवाइज कर लेते हैं एंड वो टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं होता है, राइट। तो चलिए हम हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आसियान फ्यूचर फोरम। अब देखो आपको बेसिक चीज़ पता होना चाहिए ये होता क्या है एंड इसका एम क्या है, right. Because statement wise UPSC आपसे पूछ सकता है, ओके। देखो it act as a platform for ASEAN and its partner to share new ideas and policy recommendation, okay. इसका देखो एम क्या है, at creating a common platform for ASEAN member state as well as partner country, okay. And देखो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए कि जो आसियान फ्यूचर फोरम है ये प्रपोज वियतनाम ने किया था at the forty third ASEAN summit in 2023। And इसका थीम भी इंपॉर्टेंट है। इसका थीम क्या है, towards fast and sustainable growth of a people centred ASEAN community, okay. And ये हुआ कहाँ था, वियतनाम में हुआ था, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, राइट। एंड अब देखो अगर आप PYQ सॉल्व किए तो आपको पता होगा कि यूपीएससी आसियान से क्वेश्चन पूछता है आपके एग्जाम में, राइट। तो अब हम आसियान को देखते हैं। तो देखिए यूपीएससी ने आपके CAPF 22 के एग्जाम में आपसे हेडक्वार्टर पूछा था, राइट। एंड यूपीएससी आपसे पूछता है कौन सी कंट्री इसका पार्ट है, इस ग्रुप का पार्ट है, राइट। तो हम इसी भी अच्छे से देखेंगे। एंड यूपीएससी इस थीम से स्टेटमेंट वाइज भी क्वेश्चन पूछता है, जैसे कि CDS 2009 में यूपीएससी ने आपसे पूछा है, राइट। पहले हम इसे इन डिटेल पढ़ेंगे, उसके बाद आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, राइट।
तो चलिए हम देखते हैं आसियान। देखो आसियान का फुल फॉर्म क्या है? Association of South East Asian Nation. ये बना कब था? 1967 में इसका फॉर्म हुआ था with the signing of the Bangkok declaration. Okay, अब ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके फाउंडिंग मेंबर कौन थे? Okay, Indonesia, Malaysia, Philippine, Singapore and Thailand. Okay, and इसके अभी कौन-कौन स्टेट मेंबर हैं? तो Indonesia, Malaysia, Philippine, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia and Vietnam, right. Total 10 member state है। ओके, इसका मोटो क्या है? One vision, one identity and one community. Okay, and इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आपका इंडोनेशिया जकार्ता में है, राइट। तो देखो अब जो आपका CDS 2009 का क्वेश्चन है हम उसे सॉल्व करते हैं। ओके, देखो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या पूछता है, उससे पहले देखो यूपीएससी ने आपसे यहाँ पे नॉट राइट पूछा है। ओके, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एक स्टेटमेंट इन चारों में से रॉन्ग होंगे, लेकिन तीन स्टेटमेंट आपके राइट होंगे, राइट। तो जो तीन स्टेटमेंट है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, आप उसे कहीं नोट डाउन करके रख लिया करो अलग-अलग क्वेश्चन में। ओके, देखो आसियान बना कब था? In year 1967 in the in Bangkok by the five origin member country. अभी हमने ये फर्स्ट स्टेटमेंट को देखा था, राइट। तो एशियन बना कब था? 1967 में, एंड उसके फाउंडिंग मेंबर कितने थे? 5, राइट। आप यहां से देख सकते हैं 1 2 3 4 एंड 5, राइट। अब देखो ये जो स्टेटमेंट है ना, यहां से यूपीएससी नेक्स्ट टाइम भी क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है। कैसे? देखो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको यहां से यहां तक दे देगा, सेकंड स्टेटमेंट यहां से यहां से यहां तक दे देगा, राइट। एंड देखो Singapore is one of the original member of ASEAN. तो देखो जो आपका सिंगापुर था वो आपका फाउंडिंग मेंबर था, राइट। तो वो ओरिजिनल मेंबर था, तो आपका ये भी राइट हो जाएगा। एंड देखो डी स्टेटमेंट क्या है, there are 10 member of a ASEAN, तो आपका ये भी राइट है, यहां से आप देख सकते हैं इसे। ओके, तो थर्ड आपका रॉन्ग हो जाएगा। ओके, सो ये कुछ स्टेटमेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट टाइम अगर यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है तो इस थीम से आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ओके, एंड जैसे यूपीएससी ने आपके आसियान के मेंबर्स पूछे थे, वैसे ही यूपीएससी ने आपसे बिम्स्टेक का भी पूछा था, राइट, CAPF 2022 के एग्जाम में, राइट। अगर आपने हमारी पहले की वीडियो देखी है तो हमने उसे भी कवर किया हुआ है। ओके।
देखो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी ऑपरेशन मेघदूत। ओके, देखो यूपीएससी ने ऑलरेडी आपके CDS 2012 में यहाँ से क्वेश्चन पूछा था, राइट। तो अब ऑपरेशन मेघदूत को 40 ईयर हो रहा है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यूपीएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है। ओके, तो कुछ बेसिक चीज़ें हम वो देखेंगे। तो ये कोड नेम था for the Indian armed force operation to capture Siachen glacier. Okay, and Siachen has been a contention between India and Pakistan ever since the Karachi agreement. Okay, तो देखो अभी आपके लिए सिर्फ ये पता नहीं होना चाहिए कि ऑपरेशन जो मेघदूत था वो सियाचिन ग्लेशियर को कैप्चर करने के लिए था, राइट। आपको सियाचिन ग्लेशियर के बारे में भी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, because question यहाँ से भी यूपीएससी पूछ सकता है। ओके, तो चलिए हम देखते हैं। देखो सियाचिन लोकेटेड कहाँ है? ये लोकेटेड है आपका ईस्टर्न काराकोरम रेंज में, in the Himalaya. Okay, just north east of the point N J nine eight four two. ये क्या है आपका पता है? ये आपका लाइन ऑफ कंट्रोल है। Okay, between the India and Pakistan ends. Okay, and देखो जो आपका सियाचिन ग्लेशियर है, राइट, उसके नॉर्थ में आपका क्या नुब्रा वैली है, राइट। अगर आपने PYQ सॉल्व किया होगा तो आपको पता होना चाहिए कि जो नुब्रा वैली है उस पर CSC 2020 में यूपीएससी ने आपसे क्वेश्चन पूछा है। Siachen glacier is situated to the north of Nubra valley, right. तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं कि आपका नुब्रा वैली यहाँ इसके नॉर्थ में क्या है, सियाचिन ग्लेशियर है। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, देखो अंटार्कटिक पेंगुइन्स की डेथ हो गई है, किसकी वजह से? बर्ड फ्लू की वजह से हो गई है। ओके, अब देखो अगर आप इस न्यूज़ को पढ़ते हो ना तो सिर्फ आप इतनी ही न्यूज़ को खुद पढ़ोगे। आई I mean mean, अगर आप खुद न्यूज़ को पढ़ रहे हो तो आप सिर्फ इतना पढ़ोगे कि अंटार्कटिक पेंगुइन्स की डेथ हो गई है किसकी वजह से? बर्ड फ्लू की वजह से। आप इतना न्यूज़ पढ़ के छोड़ दोगे, राइट। अब यहाँ पे रोल प्ले होता है आपके इंस्टीट्यूट का जहाँ पे आपने ज्वाइन किया है, या फिर आपके मेंटोर का, राइट। उन्हें बताना पड़ेगा कि ये जो न्यूज़ है इसमें सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इससे ज़्यादा भी इंपॉर्टेंट है। Because अगर आपका फर्स्ट या सेकंड अटेम्प्ट है तो आपको इतनी नॉलेज नहीं होगी, या फिर अगर आपने अभी तक PYQ को अच्छे से एनालाइज नहीं किया है, आपने सॉल्व नहीं किया है, तो डेफिनेटली आपको पता नहीं चलेगा कि आपको ये भी पढ़ना है वायरस का नाम, राइट। तो देखो आपका CAPF 2008 में यूपीएससी ने आपसे पूछा था what is H five N one in the news in recent time. तो ये आपका क्या है, a virus causing bird flu. Okay, same ऐसा क्वेश्चन यूपीएससी आपसे 2024 में पूछ सकता है, because ये वापस न्यूज में देखा गया है।
एंड आप देखिए CSC 2015 में यूपीएससी ने आपसे पूछा था H1N1 virus is something mentioned in the news with reference to which of the following disease, तो इसका डी आ जाएगा स्वाइन फ्लू। आप देख सकते हैं कि इसका पैटर्न या थीम एक जैसा है। तो नेक्स्ट टाइम अगर आपको कुछ ऐसा नाम देखने मिल रहा है कोई डिजीज का या फिर कोई वायरस का, तो उसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा, बिकॉज यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकता है। देखो गारंटी तो नहीं है कि पूछेगा ही पूछेगा, लेकिन अगर आपको दिख रहा है तो आप उसे नोट डाउन कर लो, एक नजर घुमा लेना जब भी आप करंट अफेयर को पढ़ोगे। ओके, एंड डेफिनेटली अगर आप करंट अफेयर ONLYAIMERS से पढ़ रहे हैं तो हम यहाँ पे आपको होलिस्टिकली कवर करवा देंगे। Okay, human case of H five N one avian influenza occur occasionally but it is difficult to transmit the infection from person to person. देखो डिफिकल्ट है लेकिन हो सकता है, राइट। तो यूपीएससी अगर स्टेटमेंट वाइज डिनाई कर देता है कि नहीं नहीं ही हो सकता है, तो वो स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो जाएगा, बिकॉज डिफिकल्ट है लेकिन हो सकता है। ओके, सो ऐसी न्यूज को आप कवर कर लिया करो। Okay, and we hope that आप इसके रनिंग नोट्स बना रहे होगे। ओके, सो देखो ये हमारा पेड ग्रुप है, यहाँ पे हम ऐसे ही आपको करंट अफेयर जो कि इंपॉर्टेंट है हम करवाते हैं। ओके, आप देख सकते हैं कि ऐसे आपको यहाँ पे date wise current affair update दे दिया जाता है। ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं कि अप्रैल हो गया, मई हो गया, राइट। एंड उसके बाद आपको मंथ वाइज इसके करंट अफेयर एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाते हैं। ओके, इसे आप टेस्ट कर सकते हैं आपकी नॉलेज कैसी है, राइट। बिकॉज देखो हम पढ़ते तो सब कुछ है, लेकिन जब हम एग्जाम में जाते हैं ना तो हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं ऑप्शन में। एंड हम क्यों कंफ्यूज होते हैं, रीजन क्या है, वाई? बिकॉज देखो हमने प्रैक्टिस नहीं की होती है, राइट। हमने जो लेवल यूपीएससी का है हम उस लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करके नहीं गए होंगे। तो देखो अगर आपको करंट अफेयर के एमसीक्यू, डेली करंट अफेयर को एक्सेस करना है तो आप हमारे चैनल ONLYAIMERS को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ रिव्यू देख सकते हैं हमारे ग्रुप का, राइट। एंड देखो और क्या क्या मिलेगा आपको। आपको यहाँ पे चैप्टर वाइज एमसीक्यू, उसके PYQ, chapter wise PYQ analysis, right, topic wise हो गया, मंथली करंट अफेयर हो गया, जैसे कि मैंने आपको बताया। वैसे यहाँ पे आपको इंडेक्स वाइज कवरेज होता है, कैसे डिफेंस का अलग सेक्शन रहेगा, स्पोर्ट्स का अलग रहेगा, एमसीक्यू की बात कर रहा हूं मैं। एंड देखो पेपर टू के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको मिलेंगे, राइट। एंड करंटली आपका CAPF का रिवीजन बैच ऑन गोइंग है। ओके, तो CDS के बच्चे भी इससे ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो इसका प्राइस कितना है, 1199। तो जिसे भी ज्वाइन करना है आप हमारे चैनल ONLYAIMERS को ज्वाइन कर लीजिए एंड वहां से आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। ओके।
देखो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कच्चा तीवू। देखो सबसे पहला क्वेश्चन यूपीएससी आपसे यही पूछ सकता है कि जो कच्चा तीवू आइलैंड है वो कहाँ पे लोकेटेड है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये पाक स्ट्रेट में लोकेटेड है, राइट। एंड सेकेंड क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकता है कि कौन सी दो कंट्री से कनेक्टेड है, तो याद रखना ये एक तो आपका इंडिया एंड दूसरा श्रीलंका, ओके। एंड देखो ये जो पाक स्ट्रेट है ना, इसी पे आपका CAPF पे क्वेश्चन आया 2019 में, आपको अरेंज करने दिया था। Which of the following is the current sequence of the position in the Bay of Bengal from north to south, right? हमने नॉर्थ टू साउथ बताना है। तो देखिए Palk Strait, Palk Bay and Gulf of Mannar, तो आपका इसका आंसर सी आ जाएगा, राइट। इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ओके। एंड कच्चातीवू कहाँ पे लोकेटेड है? आपका पाक स्ट्रेट में लोकेटेड है, तो इसे आप याद रखना, राइट। तो देखो नेक्स्ट हमारा थीम या टॉपिक है मिसाइल। तो देखो जो भी मिसाइल न्यूज में थी उसको पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि यूपीएससी मिसाइल को लेकर कैसे क्वेश्चन पूछता है। अगर आपको मिसाइल न्यूज में दिख रही है तो आपको किन किन चीजों पे मेजर फोकस करने की नीड है, आपको ये चीजों के बारे में पता होना चाहिए, राइट। देखो पहला तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर इंडिया कोई भी कंट्री से कुछ परचेस कर रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सी कंट्री से क्या परचेस कर रहा है, अगर वो बार बार न्यूज में है तो, राइट। सेकंड देखो मिसाइल की आपको रेंज पता होनी चाहिए, राइट। एंड देखो आपको ये भी पता होना चाहिए कि वो सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, सरफेस टू एयर मिसाइल है, राइट। उसकी आपको फ्यूल के बारे में पता होना चाहिए। तो ये तीन चार चीज ऐसी है जो कि अगर आप मिसाइल देख रहे हो तो आपको पढ़ना चाहिए, ओके। तो देखो पहली मिसाइल है हमारी Agni prime missile, okay. And देखो ये एक medium range nuclear capable surface to surface ballistic missile है, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये डेवलप किसने किया है? डीआरडीओ ने किया है। इसकी रेंज कितनी है? थाउजेंड एंड टू थाउजेंड किलोमीटर तक, ओके। एंड देखो the missile is a two stage canisterized solid propellant ballistic missile, okay. And देखो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, it is lighter than all the earlier Agni series of missile, okay. तो आप इसे नोट डाउन कर लेना। वी होप that आप इसके रनिंग नोट्स बना रहे होगे, राइट। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को, okay. And we know that आपने अभी तक कर दिया होगा, ओके। एंड अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ एंड डेली के करंट अफेयर को एक्सेस करना है तो आप हमारे Telegram ONLYAIMERS को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, ओके।
तो देखो नेक्स्ट मिसाइल है हमारी क्रिस्टल मेस टू मिसाइल। तो चलिए हम इसे इन डिटेल देखते हैं, राइट। देखो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जो कि आपको पता होना चाहिए ये मिसाइल के बारे में। ओके, सबसे पहला पॉइंट, इसे रॉक्स भी बोलते हैं, राइट। एंड ये क्या है, it is an air launch medium range ballistic missile है ये। The Crystal Maze two is an advance air launched missile developed by Israel. Okay, it is design to target high value fixed and movable asset. जो फिक्स्ड एसेट होते हैं एंड जो चलते फिरते एसेट होते हैं उनको, उनको टारगेट करने के लिए ये मेनली डिजाइन किया गया है। ओके, एंड देखो ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, this new medium range ballistic missile is not part of Agni series of missile system. Okay, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। एंड इसकी रेंज कितनी है, लाइक ये टारगेट को कितनी डिस्टेंस तक हिट कर सकता है, तो मोर देन 250 किलोमीटर। ओके, तो कुछ पॉइंट्स है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा एंड आप गो थ्रू हो जाइएगा इससे। ओके, एंड देखो अगर यूपीएससी आपसे पूछता है एक्सरसाइज डस्टलिक किन दो कंट्री के बीच में होती है, तो याद रखना आप India and Uzbekistan. Okay, and आप ये भी पॉइंट को याद रखना, the first ever exercise Dustlik between India and Uzbekistan was in 2019 which focus on counter terrorism. Okay, and अगर यूपीएससी पूछता है कि रिसेंट सागर कवच टर्म जो कि न्यूज में था वो क्या था, तो याद रखना ये कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज था। ओके, एंड देखो अगर यूपीएससी आपसे पूछता है रिसेंटली कौन सी कंट्री ने टेस्ट किया है पायोलॉजी 1 2 एंड हवासल 1 आर थ्री, किसने टेस्ट किया, ये नॉर्थ कोरिया ने किया है। एंड देखो जो पायोलॉजी है ये न्यू एंटीक्राफ्ट मिसाइल है। ओके, एंड जो आपका हवासल है 1, ये आपका super large strategical cruise missile है। ओके, तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। And British man Russ Cook become first person to run length of Africa. Okay, and देखो नेपाल ने होस्ट किया है रेनबो टूरिज्म कॉन्फ्रेंस को। एंड जो आपका sixteenth world future energy summit हो रहा है वो कहाँ, अबू धाबी में हो रहा है। ओके, ब्रह्मोस मिसाइल, देखो यूपीएससी ने ऑलरेडी आपसे ब्रह्मोस मिसाइल पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, राइट। तो India deliver first batch of BrahMos missile to Philippine. तो इस बार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आपकी ब्रह्मोस मिसाइल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। तो इसे हम इन डिटेल देखते हैं। ओके, देखो ब्रह्मोस मिसाइल जॉइंट वेंचर है किसका? इंडिया एंड रशिया का। ओके, इसकी रेंज कितनी है? 250 kilometre and is the fastest cruise missile in the world with the top speed of 2.8, Mach 2.8, बहुत ज़्यादा important, right? Nearly 3 times the speed of sound. देखो यहाँ पे जो भी चीज़ मेंशन है, लाइक हम इस पीडीएफ में आपको जो भी चीज़ प्रोवाइड करते हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट? सो हर एक स्टेटमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ओके? एंड देखो it is a 2 stage missile, solid propellant engine in the first stage and liquid ramjet in the second stage, okay? And देखो ये पॉइंट को, it is a multi platform missile, it can be launch from land, air and sea. Like ये तीनों जगह से लॉन्च की जा सकती है। यहाँ पे यूपीएससी आपको ओनली लगा के दे सकता है, तो इस पे आप फोकस कीजिएगा। And it operate on the fire and forget principle, okay? ये क्या होता है fire and forget principle? It does not require further guidance after launch. अगर आपने एक बार मिसाइल को लॉन्च कर दिया तो ये डायरेक्ट जाकर अपने टारगेट पे हिट करेगा, आगे इसको कोई गाइड करने की हमें नीड नहीं होगी मिसाइल को, ओके? देखो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे सितवे पोर्ट, राइट? देखो यूपीएससी आपसे पोर्ट पे क्वेश्चन पूछता है, लेकिन यूपीएससी आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेगा, आपको पोर्ट दे देगा एंड उसी कंट्री पूछ लेगा वो कौन सी कंट्री में लोकेटेड है, राइट? तो पहले तो आप इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लेंगे इसके आंसर को, ओके? तो देखो जो आपका सितवे पोर्ट है ये कहाँ पे है लोकेटेड? आपका ये लोकेटेड म्यांमार में है, आप यहाँ देख सकते हैं, राइट? एंड देखो the port was constructed by India as a part of Kaladan multi modal project, okay? And आप ये भी नोट डाउन करेंगे कि जो कालादान रिवर है वो कौन से कंट्री में है, तो वो आपके म्यांमार में है, ओके? एंड अब आप मुझे ये बताएँगे जो आपका चाह बाब पोर्ट है वो कौन से कंट्री में लोकेटेड है? ये आपका CAPF का PYQ है, शायद 2022 या 21 में यूपीएससी ने आपसे पूछा है। तो जो सितवे पोर्ट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके? एंड न्यूज़ में कोई भी पोर्ट आपको मिलता है तो प्लीज़ उसे आप नोट डाउन कर लिया करो, okay? And we hope that आपने इसे नोट डाउन कर लिया होगा इस क्वेश्चन को, ओके? तो देखो जो आपका माउंट रुगान है वो कौन से कंट्री में लोकेटेड है? वो आपका इंडोनेशिया में लोकेटेड है, राइट? सेम ऐसा क्वेश्चन यूपीएससी ने आपके CAPF 2021 में पूछा है। तो कोई भी अगर माउंट इरप्ट होता है तो प्लीज़ उसे आप नोट डाउन कर लिया करो, ओके? एंड देखो जो आपका थीम है, माउंटेन हो गया, वॉल्केनो हो गया, सबसे बेस्ट वे है इसको कवर करने का PYQ।
राइट। आपको करना क्या है, आपको बस इसके PYQ को सॉल्व करके जाना है एंड जो भी ऑप्शन में दिया है उसे आप नोट डाउन कर लो कि जो भी माउंटेन है वो कौन से कंट्री में लोकेटेड है, राइट। आप इजीली अगर यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में तो आप उसे इजीली सॉल्व कर पाओगे, because दो ऑप्शन तो आपको ऐसे यूपीएससी देगा ही देगा जो कि ऑलरेडी वो अपने एग्जाम में पूछ चुका है, राइट। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आप CDS का पेपर दे रहे हो तो बस आप CDS के क्वेश्चन को देखोगे। CAPF में भी आते हैं, CSC में भी आते हैं, CISF में भी आते हैं, इवन स्टेट पीसीएस में पूछते हैं। तो जब आप इन सब के पेपर को एनालाइज करोगे ना तो आपको ऑलरेडी बहुत सारे माउंटेन्स या फिर वॉल्केनोज हो गए पता चल जाएगा इजीली, राइट। तो उसे आप एक जगह कंपाइल करके रख लेना एंड पढ़ लेना, राइट। एंड देखो यूपीएससी ने इस क्वेश्चन में आपको खुद बता दिया कि ये सारे जो वॉल्केनो है वो एक्टिव वॉल्केनो है, राइट। ऐसे ही क्वेश्चन को एनालाइज किया करो, ओके। तो देखो अगर आप हमारे पेड ग्रुप में हो तो हमने आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड की है, major mountain range of the world. ये पीडीएफ हमने PYQ analyse करके बनाई है। यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट माउंटेन हैं आपके, हमने एक जगह आपको कंपाइल करके दे दिया है, तो उसे आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा एंड उसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इवन आप देख सकते हैं कि हमने वॉल्केनोज को भी कवर किया है, जैसे एक्टिव वॉल्केनो हो गए, गवर्नमेंट वॉल्केनो हो गए, राइट। तो यहाँ से क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है, बहुत ज़्यादा नहीं आता, लेकिन एग्जाम में आपके एक एक मार्क भी इंपॉर्टेंट होता है, राइट। तो अगर हम आपको कोई चीज प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसे आप बस यूज करो, उसे आप पढ़ लो, ओके। देखो इंडिया का रैंक टेंथ है किसमें, साइबर क्राइम इंडेक्स में, ओके। तो देखो इसके फाइव मेजर कैटेगरी हैं, क्या है वो? Technical product service, attack and extortion, data identity theft, scam, cashing out and money laundering, okay. तो इसे आप नोट डाउन कर लेना। एंड देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगर आपको कुछ चीज़ें याद नहीं है चलेगा, लेकिन आपको ये दो पॉइंट तो याद होना चाहिए। रशिया ने टॉप किया है लिस्ट को with the highest cyber crime rate, okay, followed by Ukraine, China, US, Nigeria and Romania, okay. UK का रैंक कितना है? यूके का रैंक आपका एट्थ है, okay. The world wide economic impact of cyber crime is projected to significantly increase over the next four year. ये चार साल में साइबर क्राइम बढ़ा है, ओके। तो कुछ पॉइंट्स आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा एंड एक बार गो थ्रू हो जाइएगा, ओके। अब देखो आपको कंट्रीज का रैंक पता होना चाहिए, यूपीएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, एक तो आपका कैटेगरी से पूछता है, दूसरा आपका ये रैंक पूछता है, ओके, कोई भी इंडेक्स से क्वेश्चन में, ओके।
Peter Higgs who propose the existence of the God particle has died. देखो इनकी डेथ हो गई है, राइट। अच्छा आप ये बताइए, क्या लगता है आपको यूपीएससी ने कभी यहाँ से क्वेश्चन पूछा है आपसे? तो आप बोलोगे यस सर। अभी CDS 2024 के ही पेपर में आया था, राइट। तो देखो ऐसा नहीं है, यूपीएससी ने नो डाउट आपसे CDS 2024 के पेपर में पूछा है, राइट, लेकिन ऑलरेडी यूपीएससी ने CDS 2013 एंड CSC 2013 में ऑलरेडी यहाँ से क्वेश्चन पूछ चुका है। क्यों पूछा था? देखो अगर हम CDS 2024 की बात करें ना, तो इसे आप साइंस से भी कर सकते हो कनेक्ट एंड करंट अफेयर से भी कर सकते हो कनेक्ट। क्यों? क्योंकि जो हिग्स बोसन थे ये ऑलरेडी आपके मई या फिर जून 2023 में न्यूज़ में थे। That's why क्या पता यूपीएससी ने आपसे पूछ लिया हो। ओके, तो इन दोनों को हम थोड़ी सी न्यूज़ कवर करने के बाद देखते हैं। ओके, तो देखो जो पीटर हिग्स थे won the 2013 Nobel Prize in Physics for his work. Okay, ये नोबेल प्राइज मिला हुआ था। एंड देखो Peter Higgs predict the existence of new particle Higgs boson in 1964. Okay, and देखो in 2012 the Nobel winning discovery of the Higgs boson, also known as God particle, validated the standard model of physics. Okay, तो कुछ पॉइंट्स आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अब देखो यूपीएससी ने आपसे क्वेश्चन क्या पूछा था, confirmation of the presence of Higgs boson will justify, इसका आंसर आपका डी आ जाएगा, the mass of the fundamental particle. Okay, and ये जो दो क्वेश्चन है ना आपका, ये यूपीएससी एज it is क्या पता आपसे आपके 2024 के एग्जाम में पूछ ले, तो इसे आप तो नोट डाउन ही कर लेना, राइट। एंड देखो सीएससी में क्या क्वेश्चन था, Higgs boson particle have become frequent news in the recent past, तो ये क्या था? तो देखो इसका first statement, it will enable us to understand as to why elementary particle have mass. मतलब जो बोसन, हिग्स बोसन जो पार्टिकल हैव, ये हमें अनेबल करता है अंडरस्टैंड करने के लिए कि क्यों जो एलिमेंट्री पार्टिकल है उनके पास मास होता है, राइट। एंड देखो जो आपका CDS 2024 का पेपर था ना, उस पर जो हिग्स बोसन पे क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन तो आपको देखते ही छोड़ने के लायक था, राइट। आप देखते ही छोड़ दिया करो ऐसे क्वेश्चंस को, इसको तो आपको रीड करने की भी नीड नहीं है। ओके, देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यूपीएससी आपसे 2024 में पूछ सकता है, तो इन्हें आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ओके।
देखो ये न्यूज़ तो आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस न्यूज़ के अंदर ना ये आपका कर्मन लाइन मेंशन था, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यूपीएससी पूछ सकता है कि कर्मन लाइन क्या होता है। ओके, देखो the Karman line is an attempt to define a boundary between the earth atmosphere and outer space. ये अटेम्प्ट है क्या डिफाइन करने के लिए, a boundary between earth atmosphere and outer space. Okay, it is a set at the altitude at which earth atmosphere began too thin to support aeronautical flight. Okay, and ये लोकेटेड कहाँ है? Located at 100 kilometre above sea level. Okay, it रफली marks the altitude beyond which a traditional aircraft can not fly. इसके ऊपर जो आपका ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट होते हैं वो फ्लाई नहीं कर सकते हैं। Okay, any aircraft flying beyond it needs a propulsion system to pull away from the earth. Okay, तो ये कुछ पॉइंट्स है, इसे आप नोट डाउन कर लेना। एंड देखो यूपीएससी और क्या आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, जो कर्मन लाइन है वो कौन से स्फीयर में लोकेटेड है, तो आपको पता होना चाहिए थर्मोस्फीयर में लोकेटेड है। ओके, एंड अगर यूपीएससी आपसे और डीप पूछता है तो ये पूछेगा कि थर्मोस्फीयर में ये इनर थर्मोस्फीयर में है लोकेटेड। ओके, तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। देख रहे हैं कि हम कितने इन डिटेल एंड कितने अच्छे से करंट अफेयर को कवर करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को। ओके, तो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी व्हाट इज डॉक्सिंग, राइट। देखो कुछ टर्म्स होते हैं जो कि यूपीएससी पूछता है। हमने हमारे मार्च के करंट अफेयर के मंथ में भी कुछ टर्म्स को कवर किया है, तो अगर आपको याद है तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए। ओके, जैसे कि आपका CAPF हो गया, CAPF 22 में हो गया, तो यूपीएससी कुछ टर्म्स जो कि न्यूज़ में मेंशन होते हैं आपसे पूछता है, राइट। तो देखो डॉक्सिंग होता क्या है। Okay, doxing is a form of online harassment where someone's private detail are publicly disclosed. Okay, this includes sensitive data such as phone number, private email, medical record, government IDs and etc. Okay, doxing also involves the release of private or semi-private content without the consent of the individual who did not intend for it to be shared publicly. Okay, देखो सिंपल सा डॉक्सिंग का मतलब है कि आपके जो प्राइवेट डिटेल्स होते हैं उसको पब्लिकली डिस्क्लोज कर दिया जाता है विदाउट आपके कंसेंट से। ओके, सो देखो यूपीएससी आपसे ना टाइप पे क्वेश्चन पूछता है, राइट। मैंने सिर्फ ये दो ही PYQ लगाए हैं, लेकिन और भी आपको PYQ मिल जाएंगे। ओके, देखो दो टाइप से यूपीएससी पूछ सकता है। आपको फेस्टिवल दे देगा और पूछेगा कौन से कंट्री से कनेक्ट है वो, या फिर दे देगा फेस्टिवल और पूछ लेगा कौन से कम्युनिटी या ग्रुप से वो कनेक्टेड है राइट चलिए कुछ आपके ट्राइब मेंशन थे न्यूज़ में फेस्टिवल मेंशन थे तो हम वो देखते हैं ओके देखो यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि रिसेंटली कौन सी ट्राइब ने फ़र्स्ट टाइम अपना वोट दिया है। तो आपको पता होना चाहिए कि सोमपेन ट्राइब है कहाँ की ग्रेटर निकोबार की, या फिर आप अंडमान निकोबार बोल लो, वहाँ की ट्राइब है जिन्होंने फ़र्स्ट टाइम अपना वोट को दिया है ओके तो इसे आप नोट डाउन कर लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ओके एंड देखो जो आपकी खासी ट्राइब है, वो कौन से स्टेट से कनेक्टेड कनेक्टेड है? वो आपके मेघालय से कनेक्टेड है एंड कौन से फेस्टिवल से कनेक्टेड है? शेंग शेंग किलांग से कनेक्टेड है ओके एंड देखो जो आपका निशी ट्राइब है, वो कौन से स्टेट से कनेक्टेड है? वो आपका अरुणाचल प्रदेश से कनेक्टेड है एंड कौन से फेस्टिवल से कनेक्टेड है? वो लॉन्गटे फेस्टिवल से कनेक्टेड है राइट तो ये कुछ टाइप्स एंड फेस्टिवल है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है ओके देखो यूपीएससी ने आपसे 2020 में क्वेश्चन पूछा है which of the following Indian Ocean island nation has recently declared a state of environment emergency due to oil spill over a grounded ship तो देखो जिम्बाब्वे आपके न्यूज़ में था एंड इस पे यूपीएससी कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है? Which of the following country has declared a national disaster over a drought caused by climate event known as El Nino right तो आपका क्या आंसर आ जाएगा? जिम्बाब्वे आ जाएगा। ओके तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके देखो, नवरत्न एंड मिनी रतन, इस पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, चाहे वो आपका CAPF हो NDA हो या फिर CDS हो राइट जैसे कि आप देख सकते हैं 2008 में भी क्वेश्चन पूछा यूपीएससी ने एंड शायद तक इस साल भी कोई पेपर में आया हुआ है राइट तो देखिए रिन्यूएबल एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी को and house and urban development corporation limited को नवरत्न का स्टेटस मिला है राइट तो यूपीएससी आपसे पूछ सकता है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा ओके नीलगिरी तहर, देखो Tamil Nadu and Kerala to count Nilgiri tahr तो आपको कुछ चीजें नीलगिरी तहर के बारे में पता होनी चाहिए राइट तो ये स्टेट एनिमल है किसका? तमिलनाडु का। And IUCN conservation status का क्या है? एंडेंजर्ड है। Wild life protection act of India 1972 ये कौन से शेड्यूल में आता है? शेड्यूल वन में आता है राइट तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा okay and Tamil Nadu and Kerala भी याद रखिएगा आप ओके देखो, अगर यूपीएससी आपसे पूछता है on the spot unit citation award किसे मिला है तो आईएनएस शारदा को मिला है फॉर एंटी पायरेसी ऑपरेशन के लिए ओके।
देखो Hindus in Pakistan take take part in the three day long Hinglaj Yatra. Okay तो पूछ लेगा जो हिंगलाज यात्रा है वो कौन से कंट्री से है कनेक्टेड तो पाकिस्तान से याद रखना okay IIT Guwahati introduce innovation three D printed dummy payload unit okay and देखो Ahmedabad finds ozone on Jupiter moon Callisto तो यूपीएससी पूछ सकता है कैलिस्टो टर्म न्यूज़ में मेंशन था वो क्या था right in search for life NASA Clipper spacecraft to explore Jupiter moon Europa okay तो ये दो मून को आप याद रखिएगा। एंड देखो यूपीएससी आपसे पूछ लेगा Gaia B S three news में था वो क्या था? तो Milky Way most massive stellar black hole है ओके मीट ईवीआई देखो फ़र्स्ट एआई है with emotional intelligence okay Microsoft ने लॉन्च किया है cost effective and light weight AI model P H I three mini okay and देखो China launch three member Shenzhou eighteen crew to its space station which is working toward sending astronauts to the moon by 2030 right and देखो global trade outlook and statistics ये जो रिपोर्ट है, ये कौन रिलीज़ करता है? डब्ल्यूटीओ रिलीज़ करता है ओके इंपॉर्टेंट है। एंड देखो यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कार्टी सेल थेरेपी कौन से ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। इसे डेवलप किसने किया है? आईआईटी बॉम्बे ने okay successfully deployment of India's first private built sub meter resolution optical satellite T sat one A okay Adani's Vizhinjam port approved as India's first transshipment hub okay important है नोट डाउन कर लो यूपीएससी पूछ सकता है कि इंडिया का पहला कौन सा पोर्ट है जो कि फ़र्स्ट ट्रांसशिपमेंट हब है ओके एंड ये कहाँ पे लोकेटेड है ये पोर्ट ये आपका केरला में है ओके एंड मिशन एआई आप देख लो ये क्या है? Nigeria become first country to roll out new meningitis vaccine okay Uttarakhand government to evaluate risk of glacier lake outburst flood okay and देखो आरईसी विन ये अवार्ड आप देख लेना कौन सा मिला है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि ये कौन सी कंपनी है, ये एक महारत्न कंपनी है ओके याद रखना आरईसी का फुल फॉर्म क्या है? Rural electrification corporation limited okay ये एक महारत्न कंपनी है ओके अमिताभ बच्चन सर को कौन सा अवार्ड मिला है? लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है ओके एंड ये न्यूज़ हमने ऑलरेडी पहले कवर कर चुकी है right Alok Shukla win Goldman prize और green Nobel Mirabai become the only Indian weight lifter to qualify for Paris Olympic Dharamshala to get the first hybrid pitch okay and global health award किसे मिला है? जॉन डार्क गार्डनर को ओके?
देखो IIT Kanpur and armed force medical service to collaborate on developing technology to address health problem faced by soldiers in difficult terrains okay तो याद रखना IIT Kanpur and armed force medical service okay CDP Suraksha, देखो ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है for horticulture subsidy okay like like ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसके थ्रू जो हॉर्टिकल्चर के फार्मर होंगे सब्सिडी दी जाएगी उनके बैंक अकाउंट में by utilising the e rupee voucher for the National Payment Corporation of India okay तो याद रखना सीडीपी सुरक्षा क्या है। And Suraksha stand for system for unified resource allocation knowledge and secure horticulture assistance okay तो ये पॉइंट को याद रखना। देखो बेसिक आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए क्या है एंड उसका एम क्या है, लाइक उसका पर्पस क्या है। इतनी दो चीज की नॉलेज आपको होनी चाहिए बस, इससे ज्यादा मैं नहीं बोलूंगा, बहुत सारी चीजें पढ़ो आप, राइट। एंड देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया है myth versus reality register to proactively combat misinformation in general election 2024 okay तो ये पहली बात तो यूपीएससी पूछ लेगा जो myth versus reality, myth versus reality register है वो किसने इंट्रोड्यूस किया है, तो याद रखना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने किया है। ऑप्शन में आपको नी-, नीति आयोग दे देगा तो गलत हो जाएगा, ठीक है। एंड उसका एम आप अब देख लीजिएगा, ओके। मिशन ईशान, देखो सबसे पहले ये किसी से कनेक्टेड है, one nation one air space. देखो यूपीएससी आपको कैसे ऑप्शन दे देगा, one nation one election, one nation one ration card, right, one nation one air space. तो ऐसे यूपीएससी आपको ऑप्शन दे देगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे, राइट। तो मिशन ईशान याद रखना one nation one air space से कनेक्टेड है, ओके। देखो अभी तक एफआईआर कहाँ कहाँ पे है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई। लाइक अभी जो भी फ्लाइट की इंफॉर्मेशन होती है या फिर अलर्ट सर्विस होती है वो इन चारों जगह पे प्रोवाइड की जाती है, राइट। लेकिन मिशन ईशान के थ्रू ये जो इंफॉर्मेशन है ये एक जगह प्रोवाइड की जाएगी, लाइक एक अथॉरिटी के अंदर आ जाएगी नागपुर में, ओके। एंड इसका फुल फॉर्म क्या है, India single sky harmonise air traffic management, okay. Like weather alert हो गया एंड और भी चीजें प्रोवाइड की जाती कहाँ, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई, उसे एक जगह एक अथॉरिटी के अंदर नागपुर में प्रोवाइड किया जाएगा, राइट। तो ये है आपका प्रोजेक्ट ईशान। तो याद रखना इसका किससे कनेक्टेड है, one nation one air space. And आप ऑप्शन याद रखना, ऐसे यूपीएससी देखिए आपको कंफ्यूज कर सकता है, okay. Indian air force squadron leader Dalip Singh Majithia sir pass away at 103, okay. Novak Djokovic become the world Oldest world number one in ATPC ranking history. Okay, Sumit Nagal become first Indian to qualify for Monte Carlo Master single. Okay, Novak Djokovic named World Sportsman of the Year for a fifth time. Okay, Sunriser Hyderabad break their own record within 18 days to rewrite history. ठीक है, highest team score in IPL कौन? Sunriser. Okay, so we hope that आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को। एंड अगर आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। ओके, चलो thank you guys, best of luck.